आपका स्वागत है चलिए आज बनाते है मिल्कमेट और नारीयल की बूरे की वर्फी इसके लिए जो हमें सामाद चाहिए वो मिल्कमेट ये एक तिन लिया हमें लेकिन इसको हम आधा ही लेंगे साथ में नारीयल का बूरा थोड़ा सा घी और उपर से डालने के लिए मैं चाह हमें से फैसे दो मिनट भूनना है इसको जलने न पाए वह दूं धीमियाज पर रखकर इससे महश के अच्छी आ जाती है नारीयल के बूरे में डालने को आप यूं भी डाल सकते हैं तो दूं धीमियाज पर रखकर हम इसे भून लेंगे और दो मिनट के बाद हम इसमें मिल बूरा में मिल्क मेर भी डाल देंगे दो तीर मिनट हमें इसे भी अच्छी से भूल लेना हैं इस तरह में चलाते हुग इसे भून लेना है और एक प्लेट में घी लगा कि तप्लेट को जिसमें हम इसको डाल के जमने कली रख देंगे प्लेट में अच्छे से घी लगा लेंगे ताकि निकालने में बड़ पी अच्छे से निकल जाएं किस तरह से अच्छे सबून चुका है और जमने लाइक हो गया अब हम इसे घी लगी प्लेट में निकाल लेंगे जमने के लिए यह देखें घी लगी फ्लेट में हमने बड़ जमा दी है और उपर से हमने इसमें कटे हुए काजू, किस्मिस, बादा, मुचिरोंजी को डाल दिया और हाथ से ऐसे हलका प्रेस कर देना है कि अच्छे से इसमें सेट हो जाएं एक 5 मिनिट हम इसको फ्रिज में रखने के बाद इसको काट देंगे यह हमारी मिल्कमेड नारियल की बर्पी तयार है यदि आपको हमारी रैस्वी कसंद आई हो लाइक करें कमेंट करें सुस्क्राइब करें